सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा।
ये है कि भाई मैंने जब देखी तो मैं भी परेशान हो गया, हैरान हो गया। सऊदी अरब के एक शेख ने इंडिया को ट्रिब्यूट देने के लिए 15 अगस्त के मौके पर इंडिया के नेशनल एंथम को गाकर यूट्यूब पर पब्लिश किया है।
सोशल मीडिया पर जो वीडियो वायरल हुई, इसने एक बार फिर सारी कौम को शर्म से पानी पानी कर दिया
कि वो मतलब किस तरह के शोज़ करवा रहे हैं, सिनेमाज खुलवा रहे हैं।
लेकिन हम इंसानियत इंसानियत नाम की अब कोई चीज़ बाकी नहीं रही। यहाँ तो अब हालात ऐसे हो गए कि इंसान को इंसान कहना भी इंसानियत की तौहीन लगती है। ऐसा लगता है कि हम किसी जंगल में रहते हैं।
मुसलमान होने के नाते कोई अच्छा फील थोड़ी आती है, आपको अच्छी फीलिंग आती है?
मुसलमान इसमें कोई गलत तो नहीं है ना।
और इसके बरअक्स आप यकीन कीजिए, मुझे बात बड़ी शर्म से कहनी पड़ती है, आप इंडिया को देख लें। इंडिया में <clears throat> अपने स्पोर्ट्स पर्सन्स जो उनके हैं, चाहे ख़वातीन हो चाहे मर्द हजरात हो, उन पे इंडिया फिल्में बना रहा है।
अगर ये इस तरह कर रहा है तो बहुत गलत कर रहा है, ठीक है, इसको इस तरह नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान के झंडा
दोस्तों आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, यहाँ पर बात हो रही है पाकिस्तान के लोगों के द्वारा रिएक्शन दिया जा रहा है। पाकिस्तानी सोच रहे हैं कि अरबी जो यूएई के एक सिंगर है, उन्होंने एक गाना गाया भारत के इंडिपेंडेंस डे पर, पचहत्तर साल जो पूरे हुए हैं उसको लेकर उन्होंने भारत यूएई की जो फ्रेंडशिप है और जो पार्टनरशिप है उसको लेकर उन्होंने ट्रिब्यूट दिया, राष्ट्रगान गाया, सारे जहाँ से अच्छा हिंदोस्तां हमारा गाया, जो कि ऑब्वियसली इकबाल ने लिखा था। इकबाल जो पाकिस्तान की क्रिएशन में बहुत एक आपको पता होगा, उन्होंने मतलब जाना जाता है उनको। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, फिर वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब
पब्लिक के पास जाने वाला और उनको एक वीडियो दिखाऊंगा। वीडियो ये है कि भाई मैंने जब देखी तो मैं भी परेशान हो गया, हैरान हो गया। सऊदी अरब के एक शेख ने इंडिया को ट्रिब्यूट देने के लिए 15 अगस्त के मौके पर इंडिया के नेशनल एंथम को गाकर यूट्यूब पर पब्लिश किया है, जिस पर बहुत सारे लोगों ने वो अपने अपने रिएक्शन दिए। मैं स्पेशली पाकिस्तानी पब्लिक के पास जाऊंगा और उनको ये वीडियो दिखाऊंगा और उनका रिएक्शन लूँगा कि वो देखने के बाद क्या कहते हैं। सऊदी अरब के एक शेख ने, भाई बहुत बड़ी बात है, पकड़।
एक मुसलमान होने के नाते कोई अच्छा फील थोड़ी आती है, आपको अच्छी फीलिंग आती है?
मुसलमान इसमें कोई गलत तो नहीं है ना, उसके मुल्क के बारे में कुछ बता रहा वो बंदा।
यार मतलब आपको भी पता है कि जो सऊदी अरब है वो एक मुसलमान कंट्री है और वो मुसलमानों को लीड करता है और उसकी मतलब लीडिंग मतलब वो रोल अदा करता है। ओआईसी का भी वो चेयरमैन है। आपके सामने कश्मीर का इशू है, इसराइल का इशू, उसका फ़लस्तीन का इशू है, तो वो ब्लास्ट करते हैं, वो मारते हैं, मतलब वो इतने जुल्म कर रहे हैं मुसलमानों के ऊपर, उनके ख़िलाफ़ ओआईसी में, में कोई आवाज़ नहीं उठाई जाती।
बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं ना कि जो हम ट्रेड भी कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा जो इंडिया ख़रीद रहा है जिस टाइम पेट्रोल है, वो तेल है, वो उससे ख़रीद रहा है सऊदी अरब से। तो इस तरह की वो चीज़ें वहाँ पर कोई लोग अच्छे भी हैं तो कोई लोग बुरे भी हैं। अब सबके लिए तो एक मुल्क थोड़ी है।
मेरे दोस्त, जो भी मुसलमान बनता है ना, वो हमेशा यकीन रखता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के ऊपर कि जो कुछ भी इस वक्त में हो रहा है, आने वाले वक्त में होना है, पास्ट में हो रहा है, तो वो सब एक अल्लाह के नबी ने वो सारी चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। तो ये सब हमारे मुसलमानों के साथ होना है, अरब ने गद्दारी करनी है, ये बताया गया था। सबसे पहले बर्बादी भी इन्हीं की होनी है और आपके सामने हो भी रही है कि वो मतलब किस तरह के शोज़ करवा रहे हैं, सिनेमाज खुलवा रहे हैं, मतलब किस तरह के वो गानों के मतलब फंक्शन करवा रहे हैं।
किसी मुल्क किसी मुल्क को हम अच्छा अच्छे अल्फाज से बयान नहीं कर सकते। अगर इन्होंने कुछ किया भी है तो किसी किसी मुल्क के बारे अगर कोई इंडियन पाकिस्तानी कोई तराना गाता तो हमें कैसा फील होता आपको?
भाई पहली बात तो ये है ना कि मुसलमान होने के नाते एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। वो चाहे अफ्रीका का मुसलमान है, चाहे फ़लस्तीन का मुसलमान है, चाहे इंडिया का मुसलमान है, वो किसी भी कंट्री का मुसलमान है, अगर उसको तकलीफ़ पहुंचती है तो वो हमारे एक जिस्म की मानिंद है, ऐसे ही है। तो उसको हमारे पूरे जिस्म को तकलीफ़ होती है, तो उनको तकलीफ़ नहीं है। वो एज अ बिजनेस आप उनको एक मटीरियलिस्टिक चीज़ों में देख सकते हैं कि वो as a business point of view से देखते हैं। इंडिया एक बिग मार्केट है और सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जो सऊदीया में है वो
यही तो मसला है ना। हम तो आपको क्या लगता है कि पूरा पाकिस्तान देखता है मज़हब के हिसाब से? हम चल रहे हैं मज़हब के हिसाब से, आपको क्या लगता है?
प्रायोरिटीज़ है ना, प्रायोरिटीज़ है ना। तो ये कंट्री इस मकसद के लिए बना था ना, हम इंडिया के साथ रहते, अलहदा क्यों हुए?
मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ ना, यहाँ पर कितने ऐसे लोग हैं जो कि वादे के पाबंद हैं? वहाँ यहाँ पर इतने कितने लोग हैं कि आप बता सकते हैं कि पाकिस्तान की दुनिया में सबसे ज़्यादा जो सूद लेते हैं पाकिस्तानी बैंक लेते हैं, सबसे ज़्यादा जो मुसलमान हैं वो करप्शन कर रहे हैं। हमारे पॉलिटिशियन को आप देख लें, Pakistan day by day fall down fall पर क्यों जा रहा है? सिर्फ और सिर्फ हम नाम के मुसलमान हैं। हमें हमें जब दे हमें जब कोई इस तरह का मौका आता तो फिर हम कहते हैं कि भाई ये बहुत अच्छा किया, बहुत गलत किया। हमें देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए? अगर किसी से हमारी दिल आज़ारी होती हो, हम अगर कोई पाकिस्तानी कोई पाकिस्तानी या इंडियन फॉर एग्जांपल का कोई दुबई का कोई सऊदीया का बंदा पाकिस्तान के बारे में कहे कि ये तो देशद्रोही लोग हैं, ये तो मुल्क दुश्मन लोग हैं, इन इनसे तो नफरत करनी चाहिए, पाकिस्तानी को कोई ये बोले तो आपको कैसा लगेगा?
इसमें दो बातें ऐड करूंगा। एक, आपने थ्री इडियट देखी होगी, वो रात में एग्ज़ाम होते हैं तो वो जो है ना मैगज़ीन फेंक के नीचे जाता है, डिस्ट्रैक्ट करना मतलब होता है, ठीक है। एक ये चीज़ है कि हमें हमारे ऊपर ये हमें कभी ऊपर नहीं, क्योंकि एक हम एटमी ताकत हैं, मुसलमान मुल्क होने के साथ साथ हमें एक एटमी ताकत हैं, तो वो कोई भी कंट्री है वो हमें मतलब अफोर्ड नहीं कर सकता कि हम पावर डिसीजन में आ जाएं, ठीक है। एक ये इशू है। दूसरी इशू ये है कि इस चीज़ के ऊपर हमारे ऊपर बहुत मेहनत की गई है, बड़ी मेहनत से हमने मतलब ये सारी चीज़ें हमारे अंदर आई हैं, ठीक है। आप ये देखें कि पाकिस्तान बना किस मकसद के लिए था, आप उस मकसद से हम सारे बहुत अरसे से डी ट्रैक हो चुके हुए हैं, जिसकी वजह से फिर वो बुराइयां हमारे अंदर जड़।
बरअक्स आप यकीन कीजिए, मुझे बात बड़ी शर्म से कहनी पड़ती है, आप इंडिया को देख लें, इंडिया में <clears throat> अपने स्पोर्ट्स पर्सनस जो उनके हैं, चाहे ख़वातीन हो चाहे मर्द हजरात हो, उन पे इंडिया फिल्में बना रहा है और इंडिया के चोटी के डायरेक्टर्स, चोटी के पाए के अदाकार जो हैं वो इन फिल्मों में अदाकारी कर रहे हैं और कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया उन्होंने। आपको, आपने, आपको शायद याद होगा, वो एक बड़ी मशहूर मूवी है भारत की, भाग मिल्खा भाग, फरहान अख्तर उसमें थे।
आप सबको पाकिस्तानियों को पता होगा कि मिल्खा कौन था। Milkha Singh, he was he was a sprinter, बहुत तेज़ भागते थे वो। आपको पता है ना उसका, आपको पता है उन्होंने ओलंपियन, वो मिस्टर ओलंपियन रह चुके हुए हैं, उन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स जीती हैं। लेकिन आपको क्यों पता है? क्योंकि इंडिया ने फिल्म बनाई है, उससे पहले आपको पता नहीं था। इससे पहले दस दफ़ा सोचें। आप यकीन कीजिए, आप डॉक्टर अब्दुल सलाम से लेकर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान तक की हिस्ट्री उठाकर देख लें, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान रोता हुआ गया इस दुनिया से, और उनके आखिरी अल्फाज यही थे कि मैं नसीहत करके जाऊंगा और उस शख्स को जो टैलेंटेड है कि इस कौम के लिए कुछ ना करे। हमने जो सिला डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब को दिया, यकीन कीजिए शर्म आनी चाहिए हमें अपने इस रवैये के ऊपर। और यही काम अपने तकरीबन हर हीरो के साथ हम करते हैं, हम उसको जलील करते हैं। आपको पता है अरशद नदीम, उसके वालदैन को एयरपोर्ट पे पुलिस ने, वहाँ पर मौजूद जो लोग थे, उन्होंने सॉरी जो फोर्सेस के लोग थे, उन्होंने न सिर्फ ज़दोकोब किया बल्कि।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से यहाँ पर बात हो रही है कि अरबी जो हैं वो सबसे पहले मतलब ऐसा करेंगे, तबाह होंगे क्योंकि ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं। आपको पता होगा सऊदी अरेबिया हो या यूएई हो या अरब कंट्रीज़ हो, इनको लेकर पाकिस्तान में कितना ज़्यादा एक अजीब तरीके का व्यवहार है। मतलब यहाँ पे ओरिया मकबूल जान जैसे लोग होते हैं जो हदीस वगैरह कोट करके ऐसी कुछ बातें करते हैं जैसे कि अरबी लोग बहुत गलत कर रहे हैं। आपको पता है सऊदी अरेबिया में दुनिया का सबसे बड़ा होटल बन रहा है। सऊदी Arabia totally oil based अर्थव्यवस्था है उनकी। अगर जिस दिन उनका ऑयल ख़त्म हुआ, इनके पास पैसे का क्या सोर्स रहेगा? ऑब्वियसली वो फ्यूचर का सोच के सऊदी अरेबिया को उस तरीके से डेवलप कर रहे हैं, उस तरीके से वो ऐसी चीज़ें बना रहे हैं जैसे कि पेट्रोल ख़त्म हो वैसे ही उनकी अर्थव्यवस्था में कोई चेंजेस ना आए, यहाँ पर टूरिस्ट प्लेसेस पर यहाँ पर लोग आएँ। आपको पता होगा ये चीज़ें यूएई भी कर रहा है। दुबई में पेट्रोल होता नहीं है, तेल निकलता नहीं है, लेकिन दुबई में आपको पता है कितने सारे देशों के लोग जाते हैं। एक जंक्शन बना हुआ है वो भारत, पाकिस्तान और बहुत सारी कंट्रीज़ को कनेक्ट करने के लिए। तो आप समझ सकते हो क्या सीन है। तो वो कंट्रीज़ अपने हिसाब से अपने देश के लिए जो अच्छा है वो कर रही है, लेकिन पाकिस्तान को एक ही चीज़ दिखती है, इस्लाम। यहाँ के लोगों के अंदर तक ये चीज़ें ट्रांसफ़र हो।